गाइस नोड जेएस में मॉड्यूल्स को बनाने के दो तरीके होते हैं। एक होता है ECMAScript ES6 modules का इस्तेमाल करके और दूसरा होता है CommonJS मॉड्यूल को इस्तेमाल करके। इस वीडियो में हम लोग इन दोनों तरीकों को देखने वाले हैं। आप लोग इस वीडियो को लाइक करके नीचे कमेंट सेक्शन में सिग्मा बैच भी जरूर लिख देना। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, let's roll the intro. So guys, हम लोगों ने पिछले वीडियो में देखा था कि किस तरह से npm का इस्तेमाल किया जा सकता है, Node.js का इस्तेमाल किया जा सकता है एक प्रोजेक्ट को इनिशियलाइज करने के लिए। मैंने यहाँ पर एक वीडियो 86 नाम से फोल्डर बना दिया है और यहाँ पर मैं दोबारा से वही काम करूँगा, npm init। अगर मैं npm init लिखूंगा तो ये मुझसे कुछ सेट ऑफ क्वेश्चंस पूछेगा, लेकिन अगर मैं वो सारे क्वेश्चन स्किप करना चाहता हूँ तो मैं npm init minus y लिखूंगा। इससे काम थोड़ा जल्दी हो जाता है और बाद में आप लोग package.json के अंदर आकर अपने कॉन्टेंट को एडिट कर सकते हो। तो ये एक हम लोगों को लाभ मिलता है अगर हम लोग npm init minus y का इस्तेमाल करते हैं। तो अब आप लोग अगर यहाँ पर देखोगे तो हमने एक नया npm प्रोजेक्ट बना लिया। अब मैं यहाँ पर बहुत सारे मॉड्यूल्स इंस्टॉल कर सकता हूँ। मैं npm i express कर सकता हूँ, मल्टीपल मॉड्यूल्स मुझे करने हैं तो मैं कुछ इस तरह से स्पेस देकर लिख सकता हूँ कि npm i express, फिर json web token, फिर डॉट एन, और ये तीनों मॉड्यूल्स जो है इंस्टॉल हो जाएंगे। मॉड्यूल क्या होता है? दूसरा कोड जो कि हमने बोरो किया है किसी से और वो हम लोग जो है अब अपने स्क्रिप्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक नोड मॉड्यूल्स और पैकेज लॉक डॉट जेसन जिसमें एग्जैक्ट वर्जन्स होते हैं उन मॉड्यूल के, वो बन जाता है ताकि नोड मॉड्यूल्स वाला जो फोल्डर है उसको रेप्लिकेट किया जा सके। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक नई फाइल बनाएंगे और उसका नाम मेन डॉट जे एस रखेंगे। अब आप मेन डॉट जे एस रख सकते हो, आप इसको सर्वर डॉट जे एस रख सकते हो, कुछ भी रख सकते हो। npm और Node.js को सीखने का आ, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ एक बहुत अच्छा रिसोर्स है जहाँ से आप लोग सीख सकते हो और वो है node J S dot org. यहाँ पर काफ़ी चीज़ें बताई गई हैं, लेकिन मैं यहाँ से ये एग्जाम्पल बोरो करके आप लोगों को एक बेसिक सर्वर बना के दिखाऊंगा जो कि हमने पिछले वीडियो में भी बनाया था, लेकिन मैं यहाँ पर आप लोगों को जल्दी से दोबारा दिखाता हूँ कि इस तरह से एक बेसिक सर्वर बनाया जा सकता है। यहाँ पर हमने इस मॉड्यूल का इस्तेमाल किया जिसका नाम एच टी टी पी है, ये बाय डिफ़ॉल्ट हमको मिलता है, और हमने रिक्वायर सिंटेक्स का इस्तेमाल किया। फिर हमने कहा होस्ट नेम ये होगा, पोर्ट ये होगा, सर्वर जो है वो एच टी टी पी मॉड्यूल के अंदर एक क्रिएट सर्वर नाम का मेथड होता है उसके द्वारा हमने बनाया था, और वहाँ पर हमने स्टेटस कोड हेडर सेट किया एक, फिर हमने कहा कि उसके अंदर जो कॉन्टेंट है वो ये सेंड कर दिया जाए, और यहाँ पर हमने कहा कि जो कॉन्टेंट टाइप है वो टेक्स्ट स्लैश प्लेन होगा। अब मैं यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ दिखाता हूँ। अगर मान लो मैं यहाँ पर लिखूँ एच वन, यानी कि मैं एच टी एम एल फॉर्मेट लिखूँ और मैं लिखूँ हेलो वर्ल्ड, और मैं यहाँ पर दोबारा से अगर एच वन लिख दूँ और इसके बाद मैं इसको क्लोज कर दूँ तो आप देखो यहाँ पर रेस डॉट स्टेटस कोड दो सौ, फिर सेंड हेडर यहाँ पर टेक्स्ट प्लेन है, यानी कि मैं इसको रीलोड करूँगा दोबारा से, मुझे बेसिकली सर्वर को रीस्टार्ट करना पड़ेगा। अब यहाँ पर एक पेन है, सर्वर को रीस्टार्ट करना पड़ रहा है और उसके लिए एक पैकेज होता है नोडमॉन। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा N P M install minus minus global, यानी कि ये क्या करेगा, सिर्फ इस एन पी एम प्रोजेक्ट के लिए नहीं लेकिन मेरे पूरे कंप्यूटर के लिए ये इंस्टॉल कर देगा इस पैकेज को। इसका नाम है nodemon, N O D E M O N. और नोडमॉन क्या करता है कि रीस्टार्ट करता है जब जब हम फाइल में चेंजेस करते हैं। तो अगर मैं यहाँ पर लिखूँ नोडमॉन main dot J S, तो ये क्या करेगा कि ये वॉच करना स्टार्ट कर देगा। ये वॉच करना स्टार्ट कर रहा है ये फाइल एक्सटेंशंस को, अगर चेंज हुई तो सर्वर को रीस्टार्ट कर देगा। अब देखो मैंने यहाँ स्पेस दिया तो ये सर्वर रीस्टार्ट हुआ, देखो रीस्टार्टिंग ड्यू टू चेंजेस। तो आप चेंज करते रहो, ये रीस्टार्ट करता रहेगा। अब यहाँ पर एक दिक्कत आ गई कि ये H one hello world H one कुछ इस तरह से है, यानी कि जो कंटेंट टाइप है ना हमारा वो है H T M L, sorry plain, लेकिन मुझे करना क्या है एच टी एम एल। तो क्योंकि मुझे एच टी एम एल करना है तो मैं इसको इस तरह से करूँगा, रीलोड करूँगा तो देखो ये एक एच टी एम एल फाइल की तरह आ गया है। तो जो कंटेंट टाइप हेडर होता है ना हमारा, वो डिटरमिन करता है ये बात कि आपका जो कंटेंट है वो किस तरह से आउटपुट किया जाएगा। तो ये कुछ बेसिक्स हैं जो कि मैं आप लोगों को बताना चाहता था। अब यहाँ पर क्या होता है कि आप में से कई लोगों ने पुराने नोड जे एस को इंस्टॉल किया होगा बहुत पहले, जब आप काम कर रहे होगे नोड जे एस से रिलेटेड कुछ भी, तो आप जब नोड माइनस माइनस वर्जन लिखोगे तो आपका twenty point one zero point zero आएगा, मे बी आपका 18 आए, मेरा 20 आया है, आपका 16 आ सकता है। तो क्या होता है, नोड के वर्जन अपडेट होते रहते हैं और बहुत जल्दी रैपिडली जो है नोड का वर्जन चेंज होता है। अब एक एन वी एम करके यूटिलिटी होती है, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। इन्होंने डिस्कस किया एन वी एम के बारे में, how to install Node J S. और यहाँ पर देखो ये एन वी एम नाम की एक यूटिलिटी होती है जिसको कहते हैं नोड वर्जन मैनेजर। ये नोड के अलग अलग वर्जन के साथ काम करने के लिए हेल्पफुल होता है। मान लो कोई काम आप कर रहे हो नोड वर्जन 16 के साथ, तो आप लिखोगे N V M use 16 और आपका जो नोड जे एस का वर्जन है वो 16 वाला यूज़ हो जाएगा। फिर आप लिखोगे एन वी एम यूज़ 14, तो नोड जे एस वर्जन 14 यूज़ करना शुरू कर देगा ये। अगर आप लिखोगे नोड माइनस we, आपका करंट वर्जन बता देगा। आप इंस्टॉल कर सकते हो एन वी एम की सहायता से। तो मल्टीपल वर्जन अगर आपको नोड जे एस के मेंटेन करने हैं तो एन वी एम नाम का पैकेज आप लोगों के लिए बहुत लाभदायक साबित हो सकता है। Now this is not required for basic development हमेशा, लेकिन होता यह है कि आप लोगों को कुछ चीज़ें पता होने से काफ़ी फ़ायदा होता है, तो पता रहना चाहिए भाई, ये मेरा यहाँ पर मुद्दा है। अब मैं जल्दी से पॉइंट पे आता हूँ और जल्दी से एक्मा स्क्रिप्ट और कॉमन जे एस को डिस्कस करता हूँ। अब देखो हमने यहाँ पर जब मॉड्यूल को इंपोर्ट किया तो हमने क्या यूज़ किया, रिक्वायर यूज़ किया। हमने कहा भाई रिक्वायर की सहायता से हम एच टी टी पी मॉड्यूल को इंपोर्ट कर रहे हैं। किसी भी तरह के मॉड्यूल को हम लोग इंपोर्ट करेंगे तो हम रिक्वायर का इस्तेमाल करेंगे। मैं अभी आप लोगों को अगले वीडियो में इस मॉड्यूल के बारे में बताऊंगा, लेकिन जस्ट इंपोर्ट करके दिखा रहा हूँ। अगर मैं यहाँ पर रिक्वायर लिखूँ और मैं लिखूँ यहाँ पर एफ एस, तो ये एफ एस नाम का मॉड्यूल इंपोर्ट हो जाएगा। फिर मैं इसके फंक्शंस को यूज़ कर सकता हूँ, जैसे कि क्रिएट रीड स्ट्रीम या फिर F S dot read file sync, इस तरह के मेथड्स मैं यूज़ कर सकता हूँ। अभी ये मेथड्स क्या करते हैं आप छोड़ो, मैं अगले वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा, लेकिन मैं जस्ट आप लोग को ये बताना चाहता हूँ कि रिक्वायर के सहायता से हम लोग प्रमोट सॉरी मॉड्यूल को इंपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो रिक्वायर की सहायता से इंपोर्ट किया हमने, ये था हमारा कॉमन जे एस, इसे कहते हैं कॉमन जे एस की सहायता से आप लोग जो है इंपोर्ट कर रहे हो मॉड्यूल्स को। अब अगर मैं इसका टाइप कर दूं मॉड्यूल, कॉमन जे एस देखो डिफॉल्ट वैल्यू लिखा हुआ है, अगर मैं इसका टाइप मॉड्यूल कर दूं जो कि ई एस सिक्स ऑनवर्ड्स जो है आए और नया सिंटेक्स से रिलेटिवली, और कई प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है ये सिंटेक्स। फॉर एग्जांपल कि इसके द्वारा लोड किए गए जो मॉड्यूल्स होते हैं वो आपके एसिंक्रोनसली लोड होते हैं। ये जो रिक्वायर वाले मॉड्यूल्स हैं ये सिंक्रोनसली यानी ब्लॉकिंग कोड का इस्तेमाल करके इंपोर्ट किए जाते हैं। तो ये मॉडर्न है ज़्यादा मॉड्यूल, ठीक है।
अब क्योंकि मैंने इसको type is equal to module कर दिया, मेरा ये जो सर्वर है वो चलना बंद हो जाएगा। मैं आपको अगर दिखाऊं तो ये मेरा देखो ऐप क्रैश्ड, मेरी ऐप क्रैश हो गई, ठीक है। तो मेरी ऐप क्रैश हो गई क्योंकि ये मुझसे बेसिकली कंप्लेन ये कर रहा है कि भाई आपका जो नोड जेएस का टाइप है प्रोजेक्ट का वो मॉड्यूल है, तो रिक्वायर कैसे यूज़ कर रहे हो आप? तो हम रिक्वायर यूज़ नहीं कर सकते। हम अब किस तरह का सिंटेक्स यूज़ करेंगे, इस तरह का यूज़ करेंगे, import H T T P from H T T P, इस तरह से हम लोग यूज़ करेंगे और अब ये चल जाएगा। अब देखो सर्वर चल गया, ठीक है। तो इंपोर्ट करने का सिंटेक्स ये वाला मॉडर्न है और ये कुछ Python की तरह होता है इंपोर्ट करने का जो सिंटेक्स है, काफ़ी सिमिलर है, मेरे कहने का ही मतलब है। तो ये तो हमारा बेसिक सर्वर हो गया जो कि आप लोग इंपोर्ट कर ही लोगे। अब मैं आप लोगों को ना, अभी हमने ये देखा कि यार देखो रिक्वायर होता है CommonJs और जो इंपोर्ट होता है वो होता है ई एस सिक्स का मॉड्यूल, लेकिन मैं आप लोगों को यहाँ पर फंडामेंटली समझाना चाहता हूँ कि ये दोनों किस तरह से काम करते हैं, रिक्वायर वाला सिंटेक्स कैसे काम करता है और CommonJs वाला कैसे काम करता है। और ज़रूरी ये इसलिए है क्योंकि फिर आप लोग अगर एक्सपर्ट बनना चाहते हो ना तो आप लोगों को समझना पड़ेगा। मान लो मेरे पास एक मेन डॉट जे एस है और मान लो मेरे पास यहाँ पर एक और फाइल है, उसका नाम मैं रख देता हूँ मान लो my module dot J S. अब अगर मैं यहाँ पर ई एस सिक्स मॉड्यूल्स का इस्तेमाल कर रहा हूँ तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से एक्सपोर्ट करूँगा। मैं लिखूँगा export const a is equal to Harry, मान लो a is equal to one कर देता हूँ। और सिमिलरली मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर कुछ और वैल्यूज़ बनाऊंगा। मैं कहूँगा b is equal to two, C is equal to three, d is equal to four and so on, ठीक है। मैं यहाँ पर फोर फाइव कर दूंगा, इसको डी और ई कर दूंगा, ठीक है। अब मैं अगर इन वैल्यूज़ को यूज़ करना चाहता हूँ, अगेन ये वैल्यूज़ फंक्शंस भी हो सकते हैं और ये वैल्यूज़ कॉन्स्टेंट्स भी हो सकते हैं, ये वैल्यूज़ कुछ भी हो सकते हैं, बस हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं इनको, ऑब्जेक्ट्स भी हो सकते हैं ये। अब देखो a is equal to one मैंने लिखा है, तो मैं ए को अगर यहाँ यूज़ करना चाहता हूँ तो मैं क्या करूँगा, इंपोर्ट सिंटेक्स का इस्तेमाल करूँगा। मैं लिखूँगा इंपोर्ट और फिर इसके बाद मैं लिखूँगा ए फ्रॉम और मैं लिखूँगा my module dot J S, ठीक है। तो मैंने my module dot J S में से ए को इंपोर्ट करना है, तो अगर मैं इसको ए को इंपोर्ट करना चाहता हूँ तो मैं कुछ इस तरह से करूँगा और मुझे ए मिल जाएगा। तो मैं कॉन्सोल डॉट लॉग ए करूँगा और इसको रन करूँगा तो आप लोग देखो यहाँ पर कि मुझे वन मिल गया। सिमिलरली मैं यहाँ पर यहाँ से बी को भी निकाल सकता हूँ इस मॉड्यूल में से। बी को निकालने का मतलब यह है कि एक्सपोर्ट हो रहा है ये। अब एक्सपोर्ट दो तरह के होते हैं, एक होता है डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट, एक होता है नेम्ड एक्सपोर्ट। ये नेम्ड एक्सपोर्ट है। नेम्ड एक्सपोर्ट क्यों है ये? ये नेम्ड एक्सपोर्ट इसलिए क्योंकि इसके नाम के ज़रिए मैं इसको एक्सपोर्ट कर रहा हूँ और यहाँ पर इंपोर्ट कर रहा हूँ। तो मैंने कहा कि भाई ए को एक्सपोर्ट कर दो, तो ये इसी नाम से एक्सपोर्ट हो जाएगा। उप्स, ये इसी नाम से एक्सपोर्ट हो जाएगा। मैं यहाँ पर भी इसको पेस्ट कर दे रहा हूँ, ये सब नेम्ड एक्सपोर्ट्स हैं। तो मैं यहाँ पर ए बी सी डी करके सारी वैल्यूज़ को यूज़ कर सकता हूँ। और अगर मैं यहाँ पर ए बी और डी करूँ इस तरह से तो ये मुझे मिल जाएंगी सारी वैल्यूज़। रन करके आपको दिखाऊँ तो वन टू और फोर मिल गई। सी को स्किप किया मैंने, ए बी और डी मैंने किया तो ये, ये और ये आ गई। मैं सी और ई भी कर सकता हूँ, मेरी मर्जी है, ठीक है, मैं कर नहीं रहा हूँ अभी। अब एक होता है डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट। अगर मैं कहूँ एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट और O B J is equal to, मैं यहाँ पर लिख दूँ ए फाइव, मान लो लिख दूँ वाई मैं कंफ्यूज नहीं करना चाहता इसलिए इसको एक्स कर देता हूँ, एक्स फाइव वाई सेवन। तो ये ओ बी जे को मैं डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट कर रहा हूँ, यानी कि अगर मैं इसको यहाँ इंपोर्ट करना चाहता हूँ तो मैं इसको कैसे करूँगा, मैं यहाँ पर किसी भी नाम से इसको इंपोर्ट कर लूँगा और क्योंकि ये डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट हो रहा है, ये बाय डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट हो रहा है, तो मुझे यहाँ पर सिर्फ ओ बी जे लिखने की ज़रूरत भी नहीं है। मैं इसको ज़रा कमेंट आउट करके आप लोग को समझाता हूँ। तो ये तो हमने नेम्ड एक्सपोर्ट को किस तरह से यहाँ पर इंपोर्ट किया ये मैंने आप लोगों को दिखाया। अब मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस तरह से हम लोग डिफ़ॉल्ट जो कि ओ बी जे है हमारा, उसको हम लोग कैसे हम कंसोल डॉट लॉग करके इंपोर्ट कर सकते हैं। तो मैं ये दिखाता हूँ आपको। मैं इसको रन करूँगा तो यहाँ पर कह रहा है O B J is not defined. मैंने import O B J from my module dot J S किया और यहाँ पर export default O B J is equal to, actually मुझे यहाँ पर लेट ओ बी जे करना पड़ेगा और इसके बाद ही मैं एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट करूँगा। तो मैं इसको रन करूँगा तो आप देखो एक्स फाइव वाई सेवन यहाँ पर आ गया है, ठीक है। मैं कुछ इस तरह से भी कर सकता हूँ, const O B J is equal to this और एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट ओ बी जे, मतलब आपको बस एक ओ बी जे बनाकर उसको एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट कर देना है, बात इतनी सी है। और जैसे ही आप करोगे यहाँ पर आप लोगों को वो ओ बी जे मिल जाएगा एक्स फाइव और वाई सेवन। अब मज़े की बात यह है कि अगर मैं इसको ओ बी जे ना कह के हैरी भी कहूँ ना तब भी काम चल जाएगा, क्योंकि मैं बस ये कह रहा हूँ कि भाई यहाँ पे जो भी इस मॉड्यूल में से डिफ़ॉल्ट वैल्यू एक्सपोर्ट हो रही है उसको एज हैरी इंपोर्ट कर लो। तो मैं जैसे इसको रन करूंगा मुझे ओ बी जे लिखने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये नेम्ड एक्सपोर्ट है ही नहीं, ये डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट है। और डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट को मैं किसी भी नाम से इंपोर्ट कर सकता हूँ, क्योंकि इस मॉड्यूल में से यही एक्सपोर्ट हो रहा है, तो यहाँ पर मैं इसको किसी भी नाम के ज़रिए इंपोर्ट कर सकता हूँ। नोट that कि यहाँ पर करली ब्रैकेट्स नहीं आते हैं। तो I hope कि समझ गए आप लोग name default, sorry named export और डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट में डिफरेंस, ठीक है। अब आ जाते हैं रिक्वायर वाले सिंटेक्स में। अगर मुझे रिक्वायर वाला सिंटेक्स इस्तेमाल करना है तो मैं my module two dot J S कर दूंगा इसको, और माई मॉड्यूल टू मान लो हमारा रिक्वायर वाला जो कि हमारा CommonJs होता है, मैं इसको लिखूँ या ना लिखूँ कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं इसको कमेंट आउट कर सकता हूँ कुछ इस तरह से। इसका मतलब कि मैं ये type is equal to module जो है मैं इसको हटा देता हूँ, क्योंकि जेसन में आप इस तरह से कमेंट आउट नहीं कर सकते। अब मैं कन्वर्ट हो चुका हूँ, जो मेन डॉट जे एस है वो कन्वर्ट हो चुका है CommonJs वाले कोड में। तो मैं इसको रन करूँगा तो ये एरर देगा, ये कहेगा भाई आप ई एस मॉड्यूल को लोड करना चाहते हो तो type is equal to module कर दो ना, क्यों यहाँ पर तंग कर रहे हो मुझे, ऐसे बोल रहा है ये, ठीक है। तो आपको यहाँ पर अब क्या करना पड़ेगा, माई मॉड्यूल टू में से इंपोर्ट करना पड़ेगा। क्या आप यहाँ पर लिखोगे const a is equal to require और आप कुछ इस तरह से my module two dot J S को इंपोर्ट करोगे, और यहाँ से आपको करना पड़ेगा x module dot exports, module dot exports is equal to, और आप कुछ इस तरह से कर सकते हो ए वन बी फोर, और अगर आप यहाँ पर कॉन्सोल डॉट लॉग करके अभी ये मेन डॉट जे एस को चलाओगे कॉन्सोल डॉट लॉग ए, और जैसे ही आप कॉन्सोल डॉट लॉग ए करोगे तो यहाँ पर can not find module my module two dot J S, ये क्या दिक्कत आ गई, मुझे डॉट स्लैश लिखना पड़ेगा यहाँ पर और ये चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखो ए वन बी फोर आ गया। अगर मैं यहाँ पर कुछ और ऐड करूँ वो भी आ जाएगा। मैं module dot exports is equal to कोई भी एक वेरिएबल का नाम दे सकता हूँ, जैसे मान लो मैं यहाँ पर इसको अगर कमेंट आउट कर दूँ और इसके बाद मैं यहाँ पर लिखूँ let us से Let c is equal to 56 और module dot exports is equal to C. तो जैसे ही मैं ये करूँगा, आप लोग यहाँ पर देखो ये 56 आ गया, कंसोल डॉट लॉग ए जो है वो 56 आ गया, क्योंकि मैंने यहाँ पर, अ, कुछ इस तरह से, अ, सॉरी, कुछ इस तरह से इसको इंपोर्ट किया यूजिंग रिक्वायर, ठीक है। तो मैंने रिक्वायर सिंटैक्स का इस्तेमाल किया है। तो, अ, जो भी पुराना आप लोग कोड देखोगे उसमें रिक्वायर का यूज़ होता है, लेकिन जितने भी मॉडर्न कोड्स हैं उसमें इंपोर्ट सिंटैक्स का इस्तेमाल किया जाता है। और मॉड्यूल जो है वो आप लोग, अ, अपनी JavaScript फाइल्स में भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेट मी टेल you. तो I hope कि आपको समझ में आ गई ये चीज़ और, अ, I hope कि, अ, मज़ा आया आप लोगों को। अब एक चीज़ आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि index dot H T M L अगर मैं यहाँ पर बनाऊँ और मान लो मैं यहाँ पर लिखूँ स्क्रिप्ट और मॉड्यूल, तो मैं कुछ इस तरह से एक मॉड्यूल को इंपोर्ट कर सकता हूँ। तो मैं अगर यहाँ पर लिखूँ my module dot J S, तो मैंने इसको इंपोर्ट कर लिया है my module dot J S को। मैंने my module dot J S को यहाँ पर इंपोर्ट कर लिया है और अब मैं अपनी यहाँ पर स्क्रिप्ट लिख सकता हूँ और मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ कि मुझे इंपोर्ट करना है, अ, my module dot J S को। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर स्क्रिप्ट कोलन मॉड्यूल लिखूँगा और यहाँ पर लिख दूँगा my module three dot J S, ठीक है। और my module three dot J S के अंदर या फिर मेन डॉट जे एस को ही करते हैं ना इंक्लूड, इसको मैं करता हूँ कमेंट आउट इस वाले पार्ट को और इस वाले पार्ट को मैं रख लेता हूँ। और अगर मैं मेन डॉट जे एस को इंक्लूड करूँ, मैं कहूँगा मेन डॉट जे एस कुछ इस तरह से, और जैसे ही मैं इसको चलाऊँगा, आप लोग को इसका प्रीव्यू दिखाऊँगा और दिखाऊँगा आपको कॉन्सोल, तो यहाँ पर लिख कर आ रहा है कि ये ऑब्जेक्ट प्रिंट हो गया एक्स फाइव और वाई सेवन, यानी कि मैं ये जो मॉड्यूल वाला सिंटेक्स है अब यहाँ पर भी प्रयोग कर सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पर क्या किया कि इसको एक्सपोर्ट कर दिया और इसके बाद यहाँ पर मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पर इसको इंपोर्ट करके कंसोल डॉट लॉग हैरी कर दिया। ये जो ओबीजे था वो बाय डिफॉल्ट एक्सपोर्ट हो रहा था, 5 और 7 मेरा यहाँ पर आ गया। तो ब्राउजर में भी यूज़ कर सकते हो आप लोग, कहने का मतलब ये है मॉड्यूल्स को। बस आपने करना क्या है, type is equal to module कर देना है। और हम प्रोजेक्ट्स में ये चीज़ करेंगे, ठीक है, करेंगे, टाइम आने, आने पर करेंगे, और जब मैं करूँ तो आपको पता होना चाहिए। सो, ये थी कुल मिला के पूरी कहानी इसकी ई एस सिक्स मॉड्यूल्स की और हमारे CommonJs की। अब यहाँ पर आप में से कई लोगों का डाउट ये होगा कि भाई साहब हम इतनी सारी चीज़ें लिख रहे हैं, हमने यहाँ पर जो मॉड्यूल था उसको हमने यहाँ पर रिक्वायर से चलाया और ये चल भी गया, लेकिन ज़रा एक बात बताओ ये रिक्वायर कहाँ से आ रहा है? अब एक चीज़ और आप लोगों को मज़े की बात दिखाता हूँ, अगर मैं इस प्रोग्राम को रन करूँ तो आप देखो 56 आया है क्योंकि माई मॉड्यूल 2 में से 56 को एक्सपोर्ट किया जा रहा था। चलो यहाँ तक तो नॉर्मल है, मान लो रिक्वायर आ गया होगा कहीं से, लेकिन अगर मैं यहाँ पर दो वेरिएबल्स और लिखूँ, जैसे मैं लिखूँ अंडरस्कोर अंडरस्कोर डर नेम, तो आप लोग देखो कि मैं इसको रन कर रहा हूँ तो यहाँ पर डायरेक्टरी का नाम आ जा रहा है जिसमें ये प्रोग्राम है। अब आप लोग कहोगे यार कि ये डर नेम हमने कभी बनाया नहीं है, आ कहाँ से गया, मतलब कि जादू वादू चल रहा है यहाँ पे, मतलब क्या हो रहा है ये, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, ना जादू चल रहा है यहाँ पर, ना ही कोई टोना चल रहा है, बस हमें करना क्या है कि एक बात को समझना है। अब मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ, अंडरस्कोर अंडरस्कोर फाइल नेम करूँगा तो फाइल का नाम भी आ जाएगा। आप कहोगे हाँ भाई ठीक है, जादू तो दिखा रहे हो, कैसे करा ये बताओ। अब देखो होता क्या है कि जो हमारा ये मॉड्यूल का कोड होता है वो नोड जे एस इस फंक्शन के अंदर रैप कर देता है। तो ऑटोमेटिकली आपको exports, require, module, file name, dir name ये मिल जाते हैं, ठीक है। तो अगर आप यहाँ वंडर कर रहे हो कि मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स मॉड्यूल कहाँ से आया, ये क्या है, मॉड्यूल कहाँ से आ गया ये, तो मॉड्यूल आया कहाँ से, मॉड्यूल आया आपका इस फंक्शन के अंदर ऑटोमेटिकली, क्योंकि रैप हो जाता है इसलिए मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स आया। अब आप कहोगे रिक्वायर कहाँ से आया, रिक्वायर आया यहीं से, क्योंकि कुछ भी कोड आप नोड जेएस में लिखते हो, अगर आप लोग CommonJs का इस्तेमाल कर रहे हो तो वो इस फंक्शन के अंदर ऑटोमेटिकली रैप हो जाता है, आपको करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन रैप हो जाता है और आपको exports, require, module, file name, dir name ये वेरिएबल्स यूज़ करने को मिल जाते हैं। तो ये बात पता होनी चाहिए, इंटरव्यू में पूछा जाता है इसलिए बता रहा हूँ। एट दिस पॉइंट अगर आपको ये नहीं भी पता तो प्रोजेक्ट्स भी बना लोगे, आपका काम भी चल जाएगा, ज़िंदगी अच्छी कटेगी आपकी। लेकिन इंटरव्यू में किसी ने पूछ लिया कि भाई आप वेरिएबल बनाए बिना तो एरर आ जाता है, तो ये रिक्वायर कहाँ से आ रहा है, ये मॉड्यूल कहाँ से आ रहा है, फाइल नेम डर नेम कहाँ से आ रहा है। कभी कभी ज़रूरत भी पड़ती है इनकी, किस फाइल डायरेक्टरी में हैं हम, किस आ, क्या नाम है हमारी इस फाइल का जो कि रन हो रही है, तो कभी कभी ये भी हमको चाहिए होता है, तो आ, उसके लिए भी काफ़ी यूज़फुल होता है ये। तो ये था कुल मिलाकर CommonJs और E S X modules. I hope समझ में आया आप लोगों को। सिग्मा की Playlist एक्सेस आप लोग कर लेना, और आने वाले वीडियोस में हम लोग काफ़ी चीज़ें जो है करने वाले हैं। अगर आपने Playlist एक्सेस नहीं करी तो यहाँ क्लिक करके बुकमार्क और यहाँ क्लिक करके सेव ज़रूर करना, और अगर हो सके तो आप लोग फर्स्ट वीडियो में जाकर इस कोर्स का रिव्यू कर देना कि ये कोर्स कैसा है। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.